नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का Study IQ Academy स्वागत है। इस वक्त की आपके लिए दोस्तों महत्वपूर्ण वीडियो लेके आया हूं। दोस्तों बहुत ही जरूरी है आपके पशु परिचर भर्ती के लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले ये क्वेश्चन पशु परिचर भर्ती के लिए। पशु परिचर के अलावा आप लोगों को बता सकता हूं कि ये क्वेश्चन आपके लिए एलडीसी का एग्जाम हुआ आपका, या आपका दोस्तों हॉस्टल वार्डन का, उसके अलावा आरपीएससी में जितनी भी भर्ती परीक्षाएं, rsmssb में जितनी भर्ती परीक्षाएं, सभी के लिए बराबर रूप से हेल्पफुल होने वाला है ये वीडियो। बहुत ही गजब का वीडियो होने वाला है आप लोगों के लिए, तो आप अंत तक वीडियो देखना। इससे पहले भी मैं एक वीडियो डाल चुका हूं, प्लेलिस्ट बना दी है, प्लेलिस्ट आप चेक कर लेना, मतलब समझ लीजिए आपका सिलेक्शन श्योर है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के महत्वपूर्ण 25 क्वेश्चनों को। बजट घोषणा 2022-23 में घोषित राजस्थान कृषि श्रमिक संबल मिशन के अंतर्गत प्रस्तावित अनुदान कितना है? प्रस्तावित जो अनुदान राशि है वो कितना है? तो वो है दोस्तों पाँच हज़ार रुपये। कितना? पाँच हज़ार रुपये है। इसके लिए दोस्तों कितना बजट घोषित किया गया है? 100 करोड़ का जो है बजट जो है घोषित किया गया है इसके लिए। अगला प्रश्न, प्रश्न है आपके लिए, निरोगी राजस्थान अभियान की शुरुआत हुई है। निरोगी राजस्थान अभियान की शुरुआत हुई है, निरोगी राजस्थान अभियान की शुरुआत हुई है, तो आपको याद रखना है मित्रों ये, तो ये आपको याद रखना है 18 दिसंबर 2019। बहुत सारे विद्यार्थी सितंबर भी लगा सकते हैं, तो वो मत लगाइएगा, 18 दिसंबर 2019 होगा। इस योजना के तहत दोस्तों मौसमी संचारी रोग, असंक्रामक रोग, प्रदूषण आदि से जो रोग हो जाते हैं उनको नियंत्रण करने का प्रयास किया जा रहा है निरोगी राजस्थान अभियान के तहत, जिसकी शुरुआत 18 दिसंबर 2019 को की गई थी। अगले क्वेश्चन पे ये रहा आपके लिए, नवीनतम वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार राज्य में सर्वाधिक व न्यूनतम वन क्षेत्र प्रतिशत वाले, क्या प्रतिशत वाले जिले आपको बताना है, प्रतिशत की बात कर रहा हूं मैं यहां पर, तो आपको याद रखना है। चलिए सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले प्रतिशत वाले जिलों की बात करें तो सबसे ज़्यादा तो है उदयपुर में, एक एक बता देता हूं, उदयपुर में है आपका तेईस पॉइंट उनचास प्रतिशत, नोट कर लीजिएगा आप लोग। उसके बाद है आपका प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ में कितना है दोस्तों? तेईस पॉइंट चौबीस प्रतिशत, तेईस पॉइंट चौंतीस चौबीस प्रतिशत सेकंड नंबर में। तीसरे नंबर पे आता है सिरोही, तीसरे नंबर पे सिरोही जिसमें सत्रह पॉइंट उनचास प्रतिशत है। चौथे नंबर में करौली जो कि पंद्रह पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत है। यानी कि सर्वाधिक उदयपुर, प्रतापगढ़, सिरोही, करौली, सीक्वेंस याद रखना। न्यूनतम की बात करें प्रतिशत में, प्रतिशत की बात कर रहा हूं मैं, न्यूनतम में प्रतिशत में बात करें तो सबसे कम है आपके जोधपुर में, कितना? जीरो पॉइंट अड़तालीस प्रतिशत, दूसरे नंबर पे जीरो पॉइंट छप्पन चूरू का, तीसरे नंबर में जैसलमेर जीरो पॉइंट चौरासी प्रतिशत, बीकानेर का चौथे नंबर पर जीरो पॉइंट बानवे प्रतिशत। तो कम से ज़्यादा की तरफ याद करो, जोधपुर, चूरू, जैसलमेर, बीकानेर, ये प्रतिशत की बात है। उदयपुर, प्रतापगढ़, सिरोही, करौली, ये सर्वाधिक प्रतिशत की बात है। ये न्यूनतम से अधिकतम की तरफ चल रहे हैं और ये अधिकतम से न्यूनतम की तरफ, समझ गए। तो आपसे पूछा है यहाँ पर कि सर्वाधिक वह न्यूनतम वाला, तो सर्वाधिक वाला उदयपुर, मैंने जैसे कि बात करा तो कौन से ऑप्शन में ये रहा उदयपुर सर्वाधिक और न्यूनतम जोधपुर, तो ये अपना ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। समझ गए दोस्तों। चलिए ये रहा अगला क्वेश्चन आपके लिए, सालिम सिंह की हवेली, नथमल की हवेली कहाँ स्थित है? सालिम सिंह की हवेली हो या नथमल सिंह की हवेली हो, तो ये जैसलमेर जो रेलवे स्टेशन है उसके पास में ये खूबसूरत इमारत है दोस्तों। और इसका निर्माण कब करवाया गया था? 1815 में। निर्माण कब हुआ था? 1815 में इनका निर्माण हुआ था और इनको जहाज महल भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये आप लोगों को बता दूं कहाँ पर है, तो ये आपके जैसलमेर में। कहाँ पर है मित्रों? जैसलमेर इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, जैसलमेर इसका राइट आंसर होगा आप लोगों के। चले नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। बापूजी का मुख्य तीर्थ स्थल कौन सा है? बापूजी का मुख्य तीर्थ स्थल कौन सा है? बापूजी का मुख्य तीर्थ स्थल आप सभी लोगों को पता है कि राजस्थान के लोक देवता जो कि इनको कहा जाता है लक्ष्मण जी का अवतार। किसका अवतार माना जाता है? लक्ष्मण जी का। और इनका जन्म हुआ है फलोदी में, फलोदी जिले के कोलू गांव में। फलोदी जिले के कोलू गांव में इनका जो है जन्म हुआ है। और ये कोलू गांव तो कहाँ पर हुआ है? मुख्य तीर्थ स्थल कहाँ है इनका? कोलू में हो जाएगा, फलोदी जिले के कोलू गांव में। तो ये भी आप याद रखना। और कोलू गांव में चैत्र अमावस्या को बापूजी का मेला भी लगता है। कब लगता है मेला पूछ लिया जाए तो चैत्र अमावस्या को बापूजी का मेला लगता है, तो ये भी आप याद रखना। और बापूजी से संबंधित यशोगान रचना भी है। कौन कौन सी है? बापूजी रा छंद, बापूजी रा दोहा, ये बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, याद रखना। बापूजी रा छंद, बापूजी रा दोहा, बापू प्रकाश, बापू धणीरी रचना, बापूजी की फड़ और बापूजी के रावले, ये सब इन्हीं से संबंधित है, तो ये आप लोग याद रखना। इनको दोस्तों ऊँटों का देवता कहा जाता है। रायका और रेबारी, जो रायका और रेबारी जो ऊँट पालक जाति होते हैं उनके आराध्य देव है बापूजी। तो इतनी सारी डिटेल थी, मैं सारी डिटेल आपको बता रहा हूँ, समझ लीजिएगा। ब्रह्मास्त्र लेके आ गया हूँ आप लोगों के लिए। सिलेक्शन चाहिए तो आप मेरे साथ जुड़ जाओ, Study IQ Academy का साथ मत छोड़ो।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा जिला कानन मेला के नाम से प्रसिद्ध है? तो कानन मेला के नाम से प्रसिद्ध है। तो कानन मेला लगता है दोस्तों हमारे कहाँ पर? तो दोस्तों यहाँ पर गेर नृत्य भी होता है और ये बाड़मेर का प्रसिद्ध है कानन मेला। कहाँ का फेमस है? बाड़मेर जिले का कानन स्थान पर लगता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया कानन और कानन मेला हो गया। और बाड़मेर का जो ये नृत्य है इसका प्रमुख आकर्षण केंद्र क्या है? पूछा जा सकता है कि कानन मेले का आकर्षण केंद्र क्या है, तो आपको याद रखना है गेर नृत्य। क्या गेर नृत्य किया जाता है दोस्तों यहाँ पर गजब तरीके से, ठीक है, इसलिए यहाँ आकर्षण का केंद्र है। अगला प्रश्न ये रहा, राजस्थान में भोपों का मुख्य वाद्य यंत्र क्या है? जो राजस्थान में भोपे होते हैं दोस्तों उनका मुख्य वाद्य यंत्र क्या होता है? तो उनका मुख्य वाद्य यंत्र वैसे तो रावण हत्ता होता है। क्या होता है? रावण हत्ता। तो रावण हत्ता किसका बना होता है? तो आपको पता है नारियल का कटोरी होती है दोस्तों। जो नारियल की कटोरी होती है तो बड़े नारियल की जो कटोरी होती है ना, उसके ऊपर बकरी की खाल आती है मित्रों। तो बकरी की खाल को मढ़ दिया जाता है और इसे बजाया जाता है। डंडा और बांस का होता है, इसमें जो लगा डंडा होता है वो बांस का होता है। तो ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। चलिएगा चलते हैं अगले प्रश्न पे। ये रहा, राजस्थान का मानक समय किस देशांतर के अनुरूप है? यानी कि आपसे पूछ लिया जाए कि जो राजस्थान में जो मानक समय है, जो घड़ी में आप टाइम देखते हो, ये किस अनुसार है? तो मानक समय क्या मान रखा है हम लोगों ने? तो मानक समय है इसका दोस्तों बयासी डिग्री, बयासी सही एक बटा दो डिग्री, या हम कह सकते हैं कि बयासी डिग्री तीस मिनट। ये भी दोनों बात सही है, पूर्वी देशांतर दोनों बात सही है। तो ये आपको ऐसे भी याद मिल, मिल सकता है, या बयासी सही एक बटा दो डिग्री पूर्वी देशांतर, ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। तो ये आपका जो मानक समय है वो मानक समय यही है। और आप लोगों को बता दूं दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात है, जो मानक समय है ये जो रेखा है, जो आईएसटी रेखा है, उससे कितना आगे है? तो पाँच घंटे और तीस मिनट आगे हैं। पाँच घंटे तीस मिनट हम आगे चलते हैं, ठीक है। चलिए, उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमारे दो स्थान हैं, पूर्वी छोर और पश्चिमी छोर। पश्चिमी छोर में तो अपना, पश्चिम में तो आता है जिला जैसलमेर। कौन सा जिला है? जैसलमेर। पूर्व में है अपना धौलपुर। तो धौलपुर और जैसलमेर के बीच समय अंतराल कितना है आपसे पूछा जा सकता है। तो ये इसका समय अंतराल करीब करीब लगभग पूछे तो आपको छत्तीस मिनट बताना है, लगभग पूछे तो, और लगभग नहीं पूछे एग्जैक्ट पूछे तो याद रखना पैंतीस मिनट, पैंतीस मिनट आठ सेकंड, पैंतीस मिनट आठ सेकंड का अंतराल है धौलपुर और जैसलमेर के समय अंतराल में, ठीक है।
समझ गए? चलिएगा, बहुत बढ़िया। यानी कि धौलपुर में पहले सूरज दिखेगा और धौलपुर में सूरज दिखने के बाद 35 मिनट 8 सेकंड बाद जैसलमेर में दिखाई देगा आप लोगों को। समझ गए बात को? चलिएगा, अगले प्रश्न में चलते हैं। भील क्षेत्र में बाबूजी के नाम से जाने जाते हैं। जो भील क्षेत्र है दोस्तों, भील क्षेत्र में बाबूजी के नाम से किसको जानते हैं, किसको कहते हैं हम बाबूजी? तो बाबूजी कहा जाता है मोतीलाल तेजावत को, जो दोस्तों आदिवासियों के इनको मसीहा भी कहते हैं और बाबूजी भी कहा जाता है। दोस्तों इन्होंने चित्तौड़ में 1920 के दशक में चित्तौड़ में मातृकुंडिया स्थान पर एक आंदोलन की शुरुआत की थी, सूत्रपात किया था एक आंदोलन का। किस आंदोलन का? एक ही आंदोलन का। और एक ही आंदोलन में कितनी मांगे थी? 21 मांगे थी। पूछा जा सकता है 21 सूत्री मांगों का संबंध किससे है? तो मोतीलाल तेजावत जी से संबंध है। तो ये आपको इंपॉर्टेंट है, ये सारी की सारी बातें ये आपको याद रखनी है मित्रों, समझ गए? चलिएगा, जा भीलों के अंदर जागृति पैदा करने के लिए मोतीलाल तेजावत जी आगे आए थे, जिस प्रकार और भी बहुत सारे नेता है वो आगे आए थे। ठीक है, गो, गुरु गोविंद गिरी, उनका भी नाम बड़ा फेमस है। तो दो नाम फेमस है दोस्तों आदिवासियों में। कोपेन द्वारा प्रस्तुत जलवायु प्रदेशों में राजस्थान का कौन सा सुमेलित नहीं है? तो वर्गीकरण में कौन सा जो वर्गीकरण है जो सुमेलित नहीं है, जो गलत लगा रखा है यहाँ पर, वो आप लोगों को जवाब देना है। चलो बताओ। तो बी एस एच डब्ल्यू इसको बोलते हैं हम अर्ध शुष्क जलवायु, अर्ध शुष्क मरुस्थल बोलते हैं, अर्ध शुष्क बी एस एच डब्ल्यू को। ठीक है मित्रों, चलिएगा। ए डब्ल्यू को बोला जाता है दक्षिणी राजस्थान की। दक्षिणी राजस्थान में ए डब्ल्यू बांसवाड़ा डूंगरपुर की बात करें तो उसमें बांसवाड़ा, डूंगरपुर, झालावाड़ वगैरह भी आ जाता है करीब करीब, और चित्तौड़गढ़ भी थोड़ा थोड़ा भाग। जबकि बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू इसको बोलते हैं शुष्क मरुस्थल, जबकि सी डब्ल्यू जी यहाँ पर गलत दे रखा है, उत्तरी राजस्थान नहीं बोलते हैं इसको। इसको क्या बोलते हैं मित्रों? इसको उपाद्र जलवायु या मानसूनी वर्षा प्रदेश या पूर्वी या मध्य राजस्थानी या अरावली, ये इसको बोला जाता है। इसके अंदर आ, आता है आडोती आ जाता है कुछ, तो कुछ मेवात का भाग आता है, कुछ डांग प्रदेश भाग आता है। तो ये आपका इस प्रकार से होता है, समझ गए आप लोग? ठीक है, चलिएगा चलते हैं अगले प्रश्न में। मेवाती बोली से संबंधित जिला कौन सा है? जहां पर मेवाती भाषा बोली जाती है उससे संबंधित जिला कौन सा है? तो अलवर हो जाएगा। अलवर के अलावा आपसे एक और ऑप्शन आ सकता है कभी-कभी भरतपुर। तो अलवर और भरतपुर दोनों जिलों में मेवाती बोली बोली जाती है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। ठीक है, चलिएगा। राजियारा, राजियारा सोरठा नामक ग्रंथ के रचयिता है। राजियारा सोरठा नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो कृपाराम जी है। राजियारा सोरठा नामक ग्रंथ के रचयिता, मतलब इसके रचयिता कौन है? तो ये आपको याद रखना है कृपाराम जी। कौन है? कृपाराम जी है दोस्तों।
ठीक है, याद रखिएगा कृपाराम जी का नाम इंपॉर्टेंट है बड़ा। अगले प्रश्न में चलते हैं। राजस्थान में निम्नलिखित जिलों के समूह में 2011 में जनसंख्या घनत्व न्यूनतम अंकित किया गया है। तो जनसंख्या घनत्व न्यूनतम अंकित किया गया है, तो तीन तीन समूह दे रखा है, तो तीन जो न्यूनतम है उन तीनों जिलों के आपको नाम बताना है। चलो तो आपको बताया जैसलमेर, बीकानेर और बाड़मेर। तो मैं बता देता हूं जैसलमेर में कितना था, सत्रह जनसंख्या घनत्व, बीकानेर में कितना था, अठहत्तर, जैसलमेर में सत्रह, बीकानेर में अठहत्तर और बाड़मेर में कितना था रे भाई, तो बिल्कुल तो बानवे। आपसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सौ सौ से कम जनसंख्या घनत्व वाले 2011 जनगणना के अनुसार कितने जिले थे। क्वेश्चन आज आ रखा है ये भोले भोले भी, तो तीन है, याद रखना। कौन कौन से हैं पूछा जाए, जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर लगा देना, तीन है भाई, सौ से कम तीन है केवल, याद रखिएगा। जो बातें बोलता हूं याद रख लो। इसके बाद भी यदि आपसे पूछा जाए तो चूरू का जनसंख्या घनत्व एक सौ सैंतालीस है और जोधपुर का जनसंख्या घनत्व एक सौ इकसठ है, परंतु ये एक सौ इकसठ, एक सौ इकतालीस, सैंतालीस नहीं पूछा जाएगा, पूछा जाएगा न्यूनतम सौ से कम वाले या पाँच सौ से ज्यादा वाले, बस इसे और नहीं पूछते। अगला प्रश्न, राजस्थान में देश के कुल कृषि क्षेत्र का कितना प्रतिशत है? राजस्थान में जो देश के कुल कृषि क्षेत्रफल है उसका कितना प्रतिशत हम राजस्थान के पास है? बिल्कुल जवाब है आप लोगों का ग्यारह प्रतिशत, ग्यारह प्रतिशत। जबकि हमारे पास सतही जल कितना है, पूछा जाता है कि देश का सतही जल हमारे पास है वन पॉइंट वन सिक्स प्रतिशत। ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है। पूरे देश का केवल हमारे पास वन पॉइंट वन सिक्स प्रतिशत पानी है और पानी नहीं हमारे पास, ठीक है ना। तो ये भी आप याद रखना, क्वेश्चन आ रखा है ये दोनों। मारवाड़ में वीरता, साहित्य और सेवा के लिए सिरोपाव था। जो मारवाड़ है दोस्तों, जोधपुर को वगैरह के जो आसपास का क्षेत्र है उसको बोलते हैं मारवाड़। तो मारवाड़ में वीरता, साहित्य और सेवा के लिए जो सिरोपाव दिया जाता था, तो सिरोपाव क्या है भाई, उस सिरोपाव का नाम क्या है, कौन सा सिरोपाव देते थे? हाथी का सिरोपाव देते थे, हाथी सिरोपाव देते थे मित्रों, याद रखना। कौन सा सिरोपाव? जो सर्वोच्च सिरोपाव है दोस्तों, हाथी सिरोपाव वो दिया जाता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कालक्रम दृष्टि से सही है? ये क्वेश्चन भाई इतनी बार एग्जाम में पूछा गया है जिसकी कोई हद नहीं है, बताओ। बिल्कुल इसका जवाब हो जाएगा जैत्र सिंह, तेज सिंह, समर सिंह। इसको याद करने की ट्रिक याद रखो आप, तो ये बार बार में आता है। जे तस, जेतस याद रखो बस। जयपुर जैसल जैत्र सिंह, ते त पुर तेज सिंह और स पुर समर सिंह, ऐसा दिख जाए जेतस जेतस याद कर लो, ये आएगा क्वेश्चन, ठीक है। इसका कालक्रम भी बता देता हूं, जैसे कि जैत्र सिंह का कालक्रम था बारह सौ तेरह से आपका तिरपन तक, जबकि तेज सिंह का कालक्रम था बारह सौ तिरपन से बारह सौ तिहत्तर तक। समर सिंह का कार्यकाल था बारह सौ तिहत्तर से तेरह सौ दो तक। तो ये कालक्रम है तीनों का लगातार। तो ये पूछा जाता है जैत सिंह, तेज सिंह, समर सिंह। अगला प्रश्न, ताराबाद की ओढ़नी राजस्थान की किन स्त्रियों की लोकप्रिय है? ताराबाद की ओढ़नी किन स्त्रियों की लोकप्रिय है? कौन सी स्त्रियां जो है ताराबाद की ओढ़नी पहनती है? तो ताराबाद की ओढ़नी आदिवासी स्त्रियों में फेमस है। तो राजस्थान की मीणाओं यानी कि आदिवासी समुदाय में लोकप्रिय है दोस्तों ताराबाद की ओढ़नी, और इनका रंग होता है भूरी व लाल रंग के आधार वाली जो ओढ़नी होती है उसको बोलते हैं ताराबाद की ओढ़नी। अगला प्रश्न, कालीबाई राजस्थान के किस आंदोलन से संबंधित है? कालीबाई दोस्तों, कालीबाई से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, वो सारे क्वेश्चन मैं बताऊंगा। तो कालीबाई का जो संबंध है वो किस आंदोलन से? तो रास्ता पाल आंदोलन से संबंधित है। ये कालीबाई भील, कालीबाई थी जो तेरह वर्ष की थी केवल मात्र। कितने साल की बच्ची थी ये? केवल तेरह साल की बच्ची थी। अपने शिक्षक सांगा भाई को जो है मुक्त कराने के प्रयास से ये दोस्तों मारी गई, गोलियों से छन्नी कर दी गई, शहीद हो गई है दोस्तों। तो ये भी आपको याद रखना है, इनका संबंध है डूंगरपुर से। पूछा जाता है कि कालीबाई का संबंध किस जिले से है? तो डूंगरपुर से है। कहाँ से? डूंगरपुर से। एक इनकी मृत्यु कब हुई? तो 21 जून को। इनकी मृत्यु कब हुई? 21 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को, आज़ादी से कुछ दिन पहले, ठीक है, इक्कीस जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। एक और क्वेश्चन ये आता है कि ऐसी कौन सी महिला है जो स-, ऐसी कौन सी स्वतंत्र, स्वतंत्रता महिला है, स्वतंत्रता सेनानी महिला है जो आज तक जेल में नहीं गई, कभी जेल ही नहीं देखी उन्होंने शक्ल से जाके। तो इसमें भी क्वेश्चन आता है कालीबाई भील, क्योंकि दोस्तों ये जेल में क्या जाएगी, इनको तो दोस्तों आंदोलन जब इन्होंने शुरू किया अपने शिक्षक को बचाने के चक्कर में, तो वहीं इनको जो है गोलियों से भून दिया गया, वहां शहीद हो गई थी दोस्तों ये, तो इसलिए ये जेल कभी नहीं गई। तो ऐसा क्वेश्चन भी आता रखा है। भीलवाड़ा के दांता व भूषण गांव किस खनिज के प्राप्ति स्थल है? भीलवाड़ा के दांता व भूषण बुणास गांव किस खनिज की प्राप्ति के स्थल है? तो जवाब होगा आप लोगों का अबरख, अबरख, ठीक है, ओके मित्रों। चलो अगला प्रश्न, स्वर्णिम पर्यटन त्रिकोणी गोल्डन ट्रायंगल का संबंध है। गोल्डन ट्रायंगल का क्वेश्चन बहुत बार आ रखा है भाई, गोल्डन ट्रायंगल का क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है। उसके अलावा एक और क्वेश्चन आता है मरु त्रिकोण वाला, मरु त्रिकोण वाला क्वेश्चन भी आता है। मरु त्रिकोण का क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट करोगे, मैं देखना चाहता हूं कितने विद्यार्थियों को याद है। जबकि स्वर्णिम पर्यटन त्रिकोण गोल्डन ट्रायंगल ये तो मैं बता दूंगा, और जो मरु त्रिकोण पूछा है वैसे स-, जो अपने मरुस्थल है उसी के आसपास पड़ता है, कौन कौन से वो आप बताओगे, मैं नहीं बताऊंगा। आप तो मैं तो ये बताऊंगा कि स्वर्णिम पर्यटन त्रिकोण या गोल्डन ट्रायंगल किसको बोलते हैं। तो ये बोलते हैं जो दिल्ली, जयपुर और आगरा, इनको दोस्तों दिल्ली, जयपुर, आगरा, इनको जो है गोल्डन ट्रायंगल बोला जाता है, स्वर्णिम पर्यटन त्रिकोण बोला जाता है। क्वेश्चन बहुत बार आता है, चाहे इंडिया के लेवल की जीके आए चाहे राजस्थान की आए, दोनों में आता है।
राज्य सूचना आयोग के सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा एक समिति की सिफारिश पर की जाती है जिसका सदस्य नहीं होता है। सूचना आयोग, इसके सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है, पर उस समिति में जो सदस्य कौन नहीं होता है, उसमें सदस्य कौन नहीं होता है। जवाब होगा उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नहीं होता, जबकि मुख्यमंत्री होता है, विधानसभा में प्रतिपक्ष का नेता होता है, मुख्यमंत्री द्वारा मनोनीत कैबिनेट मंत्री भी होता है। अगला प्रश्न, राजस्थान में निम्नलिखित कौन सा सीमेंट उद्योग का केंद्र नहीं है? सीमेंट उद्योग का केंद्र कौन सा नहीं है अपने राजस्थान में? तो गढ़ेपान नहीं है दोस्तों, जबकि निम्बाहेड़ा है, मोड़क है और ब्यावर भी है। आपके दोस्तों यहाँ पर कौन सा नहीं है? गढ़ेपान। तो गढ़ेपान नहीं है, आपको याद रखना। जबकि गढ़ेपान क्या है? ये कोटा के अंदर पड़ता है गढ़ेपान। यहाँ पर Chambal fertiliser and chemical industry है, तो ये भी आप लोग याद रखना। ये निजी क्षेत्र की देश का सबसे बड़ा यूरिया खाद बनाने का संयंत्र है। क्या है? यूरिया खाद बनाने का संयंत्र, ठीक है। चलो अगला प्रश्न, मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किस वर्ष में हुई? मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना की बात कर रहे हैं। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना हुई 1938 में, 24 अप्रैल 1938 में। कब हुई थी? 24 अप्रैल 1938 में मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना हुई। और किसके प्रयासों से हुई? माणिक्य लाल वर्मा के प्रयासों से हुई, जिसमें अध्यक्ष कौन बने? तो बलवंत सिंह मेहता इसके अध्यक्ष थे। उपाध्यक्ष कौन थे? भूरे लाल उपाध्यक्ष थे और महामंत्री थे माणिक्य लाल वर्मा जी, ठीक है, याद रखना। अगला प्रश्न आप लोगों के लिए दोस्तों, ये रहा क्वेश्चन आपके लिए। यहां पर सुमेलित करना है त्रिवेणी संगम और नदियां। तो दोस्तों बड़ा एक क्वेश्चन और आता है कि सबसे ज्यादा त्रिवेणी संगम कौन सी नदी बनाती है? ऐसा क्वेश्चन कभी आपको देखने को मिले तो याद रखना बनास बनाती है। चलिए इसका जवाब देते हैं। बिगोद, बिगोद स्थान पे कौन कौन सी नदियां मिलती है? तो बनास मिलती है। बिगोद कहां पर पड़ता है? भीलवाड़ा में। बिगोद भीलवाड़ा में बनास मिलती है, बेड़च मिलती है और मेनाल मिलती है। जबकि बेणेश्वर में कौन कौन सी मिलती है? बेणेश्वर डूंगरपुर, बेणेश्वर कहाँ है? डूंगरपुर में, नवा टापरा गांव बेणेश्वर। तो सौ मिलती है, माई मिलती है, जाखा मिलती है। इसको तो याद करने की ट्रिक है माँ सो जा, माँ सो और जा। इसको याद करने की ट्रिक तो माँ सो जाए, माँ पर माई, सो पर सोजा सोम और जा पर जाखम, ठीक है। रामेश्वर घाट जो कि सवाई माधोपुर में पड़ता है, यहाँ पर कौन कौन सी नदियों का जो है संगम होता है? तो यहाँ पर होता है बनास, चंबल और सीप। ये रामेश्वर घाट सवाई माधोपुर में। राजमहल, राजमहल जो कि टोंक में पड़ता है, ये जगह टोंक में।
तो टोंक में पड़ता है। राजमहल कहाँ? टोंक में। तो यहाँ पर तीन नदियों का संगम होता है, एक बनास का होता है, डाई का होता है और खारी का होता है। तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर दो सही होगा। एक और संगम होता है त्रिवेणी हमारे राजस्थान में, नाम पता हो किसी को तो बताओ। तो ये देवधाम, देवधाम है दोस्तों निवाई टोंक के पास, देवधाम निवाई टोंक के पास है। यहाँ पर तीन नदियों का संगम होता है, बनास, बांडी और मासी। बनास, बांडी और मासी, तीन नदियों का संगम होता है देवधाम जोधपुरिया, जो आपके निवाई के टोंक के पास है। आज का अंतिम क्वेश्चन, बड़े बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने करवाया आप लोगों को। हाल ही में राजस्थान के किस वन्य जीव अभ्यारण्य को राज्य का चौथा बाघ संरक्षित क्षेत्र अनुमोदित किया गया? तो इसका जवाब क्या होगा भाई? इसका जवाब हो जाएगा रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य बूंदी में। ये चौथा टाइगर रिजर्व है। अभी पांचवें की भी घोषणा हो गई है भाई। ये धौलपुर करौली वाला जो है इसको पांचवा बोलेंगे, धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व क्षेत्र, इसको बोलेंगे पांचवा। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है अब। तो दे दोस्तों ये देश राज्य का कौन सा नंबर का है? तो राज्य का तो ये चौथा नंबर का हो गया, और देश का कौन से नंबर का हो गया? बावनवें नंबर का टाइगर रिजर्व हो गया। ये हमारे देश का बावनवें नंबर का और राज्य का चौथे नंबर का टाइगर रिजर्व है। तो इतना सारा चीज़ें आप लोग याद रखिएगा। और ये अभ्यारण्य दोस्तों एक हज़ार इकहत्तर किलोमीटर में, कितने एरिया में फैला हुआ है? एक हज़ार इकहत्तर किलोमीटर में एरिया में फैला हुआ है, वर्ग किलोमीटर एरिया में। तो ये भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो इतनी सारी जानकारी मैंने आप लोगों को बता दी है। आशा करता हूं दोस्तों 25 क्वेश्चनों के साथ मैंने 2550 क्वेश्चन और बता दिए होंगे आपको डिटेल ही डिटेल के साथ। तो मैं आशा करता हूं कि आपको Animal Attendant की बात करें, पशु परिचर की बात करें, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आपके पूरे में से पूरे नंबर कोई नहीं रोक सकता। जीके की लिख ले लो मेरे से आज ही, मैथ की लिख लो, साइंस की लिख लो और आपके पार्ट बी की मैं पूरा पढ़ा दूंगा, चिंता मत करो। पार्ट बी में कहाँ पढ़ा रहा हूँ उसका चैनल का नाम है गारंटी सरकारी जॉब, उसमें जाके देखो। और मैथ और साइंस, मैथ और जीके में यहाँ पढ़ाऊंगा आप लोगों को, साइंस तीसरे चैनल में पढ़ाऊंगा, वो भी मैं बता दूंगा लिंक आपको। अभी आप लोग ये पढ़ो, मैं जो बता रहा हूँ बस ये पढ़ो आप लोग, पार्ट बी और ये साइंस पढ़ो, ये जीके पढ़ो। अभी आप जीके यहाँ से और, और आपका पार्ट भी गारंटी सरकारी जॉब चैनल का नाम सर्च करो, वहां मिलेगा। तो दोस्तों आप लोग यदि सच में पढ़ना चाहते हो और सच में जो नौकरी पाना चाहते हो और अपने माँ बाप का नाम रोशन करना चाहते हो तो आज कसम खा लो कि जो है हम हरिओम सर के साथ जुड़े रहेंगे जब तक एग्जाम नहीं हो जाएगी, इक्कीस सितंबर बाईस सितंबर तक जब तक एग्जाम नहीं हो जाएगी तब तक हम सर आपके साथ है, चाहे आप कैसे भी पढ़ाओ और कैसे भी मत पढ़ाओ। विश्वास है तो विश्वास करो, विश्वास करोगे तो मैं गारंटी देता हूँ आपका विश्वास नहीं तोड़ने दूंगा और आपकी पूरी तैयारी करवाऊंगा, चिंता मत करो। धन्यवाद मित्रों, और फ्री में करवाऊंगा, कोई पैसा वैसा नहीं लगेगा। धन्यवाद मित्रों, मैं मिलता हूं आपसे साथ कल नई वीडियो के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।